Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं एक प्रोडक्ट review कर रही हूँ जो है एक eye kajal का। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं ये आज की वीडियो। तो गाइस, आज मैं जिन काजल का review कर रही हूँ वो मैं सबसे पहले आपको बता देती हूँ कि कौन-कौन से ब्रांड के हैं। फर्स्ट जो मेरे पास है वो है Ny का, सेकंड जो मेरे पास है वो है Stay quicky का, एंड जो थर्ड है मेरे पास वो है Face Canada का। तो गाइस, ये है तीन काजल जिनका आज मैं review करने जा रही हूँ। मैंने आपको पहले ही दिखा दिया था कि मैंने Face Canada के दो eye kajal फिर से पर्पल डॉट कॉम से परचेज़ किए हैं। उसका मैंने ऑलरेडी वीडियो अपने चैनल पे अपलोड कर दिया है एंड उस मैंने अपने Purplle haul में दिखाया था ये सब कुछ आपको। मैंने और कौन-कौन से प्रोडक्ट लिए हैं वो भी मैंने आपको उसी में दिखा दिया था। एंड गाइस, मेरे पास ये मेरी, मेरी पुरानी पैकेजिंग थी जिसमें थोड़ा सा रह गया था, इसीलिए मैंने न्यू पैकेजिंग इसकी परचेज़ की थी पर्पल डॉट कॉम से। तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ इन काजल का review आप, आपके साथ शेयर करूँगी। सबसे पहले जो है Ny का काजल, इसके बारे में आपको बताती हूँ। इसकी पैकेजिंग अच्छी है एंड इसकी अगर क्वांटिटी की बात करूँ तो वो भी काफ़ी ज़्यादा आपको मिल जाएगी। I think ये आपको सेवेंटी सेवन रुपीज़ में पर्पल डॉट कॉम से मिल जाएगा ये वाला काजल। अभी मैं आपको अपने हाथ पे भी लगा कर दिखाऊंगी। एंड गाइस, जो ये काजल है ना, जो इस पे मेंशन किया है वो है instant colour, highly pigmentation and single stroke application. तो अभी मैं आपको अपने हाथ पे लगा कर दिखा रही हूँ। तो गाइस, ये है इस काजल का कलर, डार्क ब्लैक कलर है इसका। लेकिन इसका आप अपना मैं पर्सनली review दे रही हूँ, मुझे ये वाला अच्छा क्यों नहीं लगा, क्योंकि जब हम इसे अपनी आंखों में डालते हैं ना तो जलन सी महसूस होती है। मैंने कुछ दिन इसे यूज़ किया, मुझे ऐसा लगा, इसीलिए मैंने यही आपको बता दिया। लेकिन मुझे नहीं पता कि आपने, अगर हो सकता है आप में से कई लोगों ने इसे यूज़ किया हो, उन्हें अच्छा लगा हो। अगर आपने इसे यूज़ किया है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कैसा लगा। लेकिन मैं अपना पर्सनली बताती बता रही हूँ कि मुझे ये अच्छा नहीं लगा क्योंकि मेरी आंखों में जलन होने लगी थी। इसके साथ जैसे पानी आता है ना, ऐसे ही आंखों से पानी निकलना स्टार्ट हो गया था मेरे, तो मैंने इसे छोड़ दिया। सेकंड जो है मेरे पास Stay quicky का है, इसका जो ऊपर मेंशन किया होता है वो सारा कुछ निकल चुका है। मैंने काफ़ी ज़्यादा इसको यूज़ किया है। इसका इसकी क्वांटिटी भी आपको काफ़ी सारी मिल जाएगी, लेकिन मेरा ये सारा ख़त्म हो चुका है, इसीलिए मैंने Face Canada का यूज़ किया था। मुझे वो वाला अच्छा लगा तो मैंने फिर से उसकी सेकंड पैकेजिंग परचेज़ कर ली। अभी गाइस आपको मैं ये लगा कर दिखाऊंगी अपने हाथ पे। तो गाइस, अभी मैं ये Stay quicky का आपको अपने हाथ पे लगा कर दिखा रही हूँ eye kajal.
अगर इसकी बात करूँ तो ये भी, इसका कलर भी ब्लैक है, इसका नेबली से थोड़ा सा ज़्यादा ब्लैक कलर है। तो गाइस इस, ये भी एक सिंगल स्ट्रोक एप्लीकेशन है एंड इजी एप्लीकेशन है, हाईली पिगमेंटेशन है, तो ये भी प्रोडक्ट अच्छा है। स्टे कोकी के प्रोडक्ट वैसे भी अच्छे होते हैं। एक लास्ट है मेरे पास, वो है Face Canada का। एंड गाइस ये है इसकी पुराने वाली पैकेजिंग जिसमें बिल्कुल इतना सा रह गया है और मैंने इसीलिए इसकी न्यू पैकेजिंग पहले से ही ऑर्डर कर ली थी पर्पल डॉट कॉम से। अभी मैं ये आपको अपने हाथ पे लगा कर दिखा रही हूँ। ये है Face Canada का eye kajal, इसका कलर भी डार्क है। एंड गाइस ये आपका ट्वेंटी फोर आवर स्टे करता है। अभी मैं आपको इसकी न्यू पैकेजिंग ओपन करके दिखाती हूँ। एंड गाइस एक बात और, इसकी जो भी चीज़ें इस पे मेंशन की हैं वो भी मैं आपको बता देती हूँ। इसके आ, ये जो काजल है ना, इसकी क्वांटिटी जो है वो आपको इतनी मिलेगी, काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी मिल जाती है। इसकी लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूँगी। एंड अभी मैं आपको जो ये eye kajal है उसके बारे में बता देती हूँ। ये है, ये भी इजीली आपकी वाटर लाइन पे अप्लाई हो जाता है, एप्लीकेशन इसकी इजी है। एंड सेकंड जो है वो है ट्वेंटी फोर आवर्स ये अपनी आपकी आंखों में स्टे करेगा। एंड जो थर्ड है वाटर प्रूफ है, स्मज प्रूफ है, अभी मैं आपको दिखाऊंगी भी। और एक इसका है कि इसमें विटामिन ई डाला गया है। ये भी प्रोडक्ट अच्छा है, मुझे ये वाला अच्छा लगा। स्टे कोकी का भी अच्छा है, मुझे ये वाला अच्छा लगा, तो इसीलिए मैंने इसकी सेकंड पैकेजिंग फिर से परचेज़ की है। अभी मैं आपको इस ये जो चारों प्रोडक्ट है, सॉरी तीनों प्रोडक्ट है ना, ये तीनों आप अप, अपने हाथ पे तो लगा दिए। अभी मैं आपको इसे दिखाऊंगी कि ये स्मच करते हैं कि नहीं। अगर सबसे पहले मैं इसकी बात करूँ तो ये स्मच नहीं किया इसने। सेकंड जो स्टे कोकी का है उसने भी स्मच नहीं किया। जो थर्ड है उसने भी नहीं किया। तो ये तीनों स्मच प्रूफ प्रोडक्ट हैं जो इन्होंने इसके ऊपर मेंशन किया था Face Canada का कि ये स्मच प्रूफ है, तो बिल्कुल सही किया था, बिल्कुल हल्का सा किया है इसने, बहुत ज़्यादा नहीं है। ये ट्वेंटी फोर आवर्स आपकी आंखों में ऐसे ही रहेगा। और मैंने इसके बारे में आपको बता दिया कि मुझे अच्छा नहीं लगा, आपको कैसे लगा ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड गाइस ये था मेरा आज का review. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना। Thank you friends.